नमस्का दोस्तों राजियो सर के नाम से इस यूट्यूब चलम आपका हर्दिक स्वागत है वीडियो की स्कड़ी के अंदर आज हम एक नया वीडियो लेके आये हैं और आज का हमारा टॉपिक रहेगा रूल अप नाइन एक्जाम में इंटेगोमेंटरी सिस्टम हम जब सब्सक्राइब करने के लिए हमें टोटल बोडी परसंटेज एरिया कांट करना पड़ता है और उसके लिए यूज किया जाता है रूल ओप नाइन को कैसे कांट किया जाता है उसको हम चार्ट के थूँ आज समझने वाले हैं तांकि एक्जाम के अंदर रूल ओप नाइन से समंदित जो भी questions आते हैं उनको आप के लिए जो है वो solve कर पाए अभी हमारे जो वीडियो रहेंगे वो slightly exam based के उपर रहेंगे जिसमें थोड़ी continuity topic की थोड़ी less रहेगी और सारे important topic हम involve करेंगे वो सारे topic जो exam में important रहते हैं 200 questions का exam paper होता है दिल्ली EMS का जिसके होने की संभा उसके अनुसार one by one topic मैं यहां पर ले के आऊँगा और उन topic के उपर हम theoretically plus with questions उसको समझेंगे तो definitely उस exam में आपको बहुत बड़ी साइब मदद मिल पाए तो rule of nine आज हम समझने वाले हैं rule of nine rule of nine rule of nine rule of nine जो है वो burn में fluid को calculate करने के लिए काम आता है तो rule of nine कैसे किस तरीके से ह हम यहां पर देखते हैं सबसे पहला question जो है rule of nine जो होता है loon and broader यह scientist थे उन्होंने एक चार्ट दिया यह चार्ट फोलो हता है rule of nine के अंदर rule of nine जो होता है इसमें body जो होती है जैसे मालो एक individual है और यह individual का body है उस body को rule of nine के अंदर यह individual है इसकी body जो है इसको rule of nine के अंदर हम यह पर डिवाइड करते है रूल ऑप nine के अंदर individual की body में एक तो आता है head and neck head and neck एक तो आता है head and neck एक आता है anterior torso एक आता है anterior torso एक आता है posterior torso posterior torso एक आता है upper extremities अपर extremities अपर extremities एक आता है lower extremities lower extremities और एक आता है यहां पर जैनाइटेलिया जैनाइटेलिया रूल ऑप नाइन में body जो है उसको डिवाइड किया जाता है इन पांच छे पार्ट के अंदर जिसमें एक आता है head and neck दूसरा आता है anterior torso तीसरा आता है posterior torso fourth one is upper extremities lower extremities और genitalia जैसे एक individual का body है इसमें सबसे पहले आता है head and neck यह head और यह neck head and neck यह जो head and neck है इसके लिए rule of nine के अंदर यह जो area head and neck यह जो area है 9% जो anterior torso जो होती है वह यहां से लेके यहां तक होता है यह आगे वाला इरिया इसको बोलते हैं anterior torso start from head and neck neck के lower side से लेके genitalia तक यह जो area रहता इस area को हम क्या नाम देते हैं anterior torso तो anterior torso जो अता है इसको देते हैं 18%, कितना देते हैं 18%, posterior torso जैसा यह anterior में है, वैसे यह back side में, तो इसको बोलते है posterior torso, posterior torso को भी कितना देते हैं 18%, बड़ा simple है, यहाँ पे head and neck को कितना दिया 9%, anterior torso को कितना दिया 18%, और posterior torso को कितना दिया 18%, head and neck 9%, anterior torso 18%, posterior torso 18%, अब अपर की body में, genitalia के उपर उपर क्या बच गया, upper extremity, जिसमें दोनों arms रहते हैं, तो दोनों arms जो है, right and left, यह तो दोनों arms है, इन दोनों arms को upper extremity कहते हैं, तो एक arm जो होता है उसको 9 कहते हैं, दूसरे arm को 9, और 9 और 9 कितना होगे 18 तो upper extremity को भी कितना दिते हैं, 18%, बहुत simple है, head and neck 9 था, यह 9 है, यह 9 है, दोनों को मिला के 18 है, तो यह 9 था, यह दोनों 18 है, आगे का 18 है, और पीछे का 18 है, उपर की body जो है, वो complete हो जाता है, now, lower extremity, lower extremity में दोनों foot आते हैं, दोनों leg, यह ना, right or left, यह lower extremity में आते हैं, तो 18% यह होता है, एक्परसेंट यह होता है, एंटिरे टॉर्स हो कितना था कितना है, और पॉस्टे टॉर्स कितना था, 18, head and neck कितना था, 9, right extremity 9, left 9, 9 और 9 18, तो head and neck 9 था, अपर टॉर्स एंटीरे टॉर्स यह 18, पॉस्टे यह तो डिया जाता है one percent यह गया 36 December and how the 9% 19% 18% anterior posterior torso यह गया upper extremity is 18% यह गया lower extremities 36% यह जनट्रेटलिया 1% you can calculate 9 plus 18 27 27 plus 18 तो कितना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा तो कितना जाएगा? 100% to a head and neck 9% परसेंट एंडेयर तो 18% पना सो एंडेयर तो एंडेयर जाएगा परसेंट और टोतल हम तो जाएगा ग्येयरक। जने लिए 1% total add करो तो 100% अब अगर आपको बोले कि पेसेंट इप बर्ण का और बर्ण के पेसेंट के अंदर जो है head and neck का burn हो चुका है और right extremities का burn हो चुका है और left lower leg का burn हो चुका है तो rule of nine के अपूर्णी burn का percentage निकालो तो head and neck अगर burn है तो 9% हो गया right extremities है तो 9% हो गया left lower leg 18% हो गया अब तिनों को जोड़ दो 9 और 9 18 और 18 36 तो burn का percentage कितना हो गया 36% rule of nine percentage of total body surface area यह ग्याद करना होता है और percentage of total body surface area ग्याद करने के लिए rule of nine का में लिया जाता है rule of nine के अदर body को 99% से यहाँ पर डिवाइड किया जाता है जिसमें head and neck को 9% दिया जाता है upper extremities में right को 9 left को 9 तो 18% हो जाता है antirate also 18 होता है posterior to 18 होता है right leg 18 होता है left leg 18 होता है और genitalia को 1% दिया जाता है total 100% होता है यह rule of nine use किया जाता है adult के अंदर burn की condition के अंदर now pediatric के अंदर अगर हम थोड़ा इदर आवे तो बच्चों के अंदर जब rule of nine वाला formula apply करते हम तो थोड़ा सा changes है same picture है थोड़ा changes है जब बच्चों में rule of nine हम apply करते है तो पिक्चर तो same है लेकिन थोड़ा changes है थोड़ा changes क्या है कि अगर पीडेट्री के अंदर डालू तो यह यह जो head and neck है head and neck है और यह जो lower extremities है इनके अंदर change कर दो क्या change कर दो यह 18 की जगे यह कितना हो जाएगा यह 14 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा 14 तो कितने कम होगे 4 इस में से कम होगे और जने टेलिया बचों में काउंट नहीं करते हैं तो वन परसेंट यह कम हो गया तो चार इदर से चार इदर से आठ और एक नो नो परसेंट लोबर साइट से मैंने माइनस किया और यह नो परसेंट का देते हैं head and neck में तो अगर पीडियर्ट्रिक पॉइंट बात करें उसमें head and neck को 18 परसेंट कहते हैं राइट लेप नाइन रहता है एंटी रेट और फोटीन है और यह फोटीन है और जने टेलिया के लिए बच्चों में नंबर नहीं जिया जाता है क्योंकि 12 साल की उमर से पहले जनेटल और ग्रोथ न होता है तो बच्चों में जब हम rule of nine के लिए जाते हैं तो यह 14 14 हो जाता है उपर 18 हो जाता है यह 9 रहेगा यह 9 यह 9 18 और 18 18 और 18 और 1% तो यह पूरी कहानी रहती है rule of nine की burn के मरीज में fluid को calculate जब हम करते हैं तो उसमें total body surface area count करने के लिए rule of nine जो है वो यूज किया जाता है rule of nine आपको अच्छे से remember होना चाहिए एक्जाम में जो है question को solve करने में बहुत बड़ा role रहता है इस rule का तो यह एक चोटा सा वीडियो था इसी तरीके के मज़ेदा topic को सुनने के लिए जुड़े बेरे मेरे YouTube चैनल से अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करें वीडियो को share करें comment box में अपना सुजाव जरूर डाले और यह सब करने के लावा एक काम जरूर करें कि चैनल को वीडियो को maximum लोगों तक पहुचाए वह सारे लोग जिनको जरुत है इस तरीके के topics की तांकि उनका future तो है वो bright हो सके और हम सब की जो मिली जूली कौसी स यह काम्याग हो सकी थन्यवाद